Hello everyone, I am Aastha. Welcome to government job genuine notification YouTube channel. So जो कैंडिडेट इंडियन railway vacancy का वेट कर रहे हैं उनके लिए एक और यहाँ पर गुड न्यूज़ है। न्यू नोटिस यहाँ पर रिलीज हुआ है, 4 जनवरी 2023 का ये नोटिस है, लेटेस्ट नोटिस है। और ये जो नोटिस आया है ये group d की भर्ती को लेकर के आया हुआ है। group d की अभी आप जान स-, अ, अगर आप, अ, रेलवे जॉब के लिए वेट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर पता भी होगा कि group d की अभी भर्ती प्रोसेस चल रहा है, फिजिकल वगैरह अभी group d जो प्रीवियस में जो अभी एग्जाम हुए थे उनका चल रहा है। ऐसे में बहुत से कैंडिडेट का, अ, कमेंट था कि group d की अब new vacancy 2023 में आएंगी या नहीं आएंगी। तो यहाँ पर जो नोटिस आया हुआ है उसमें जो अपडेट आया है वो तो हम कवर करेंगे और उस हिसाब से यहाँ पर group d की वैकेंसी 2023-24 में आ सकती है या आने वाली है। group d पे भी भर्ती की जा रही है। सो अभी हम इसका नोटिस तो देखेंगे ही, साथ में जो भी कैंडिडेट group d का वेट कर रहे हैं, group d के बारे में, अ, क्योंकि आईटीआई रिक्वायर्ड है या नहीं, इससे रिलेटेड भी कमेंट आ रहे हैं, तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं group d से रिलेटेड मैंने बहुत से वीडियोस अपलोड किए हुए हैं। जो भी लेटेस्ट अपडेट आते गए मैं video अपलोड की हूँ। सो आप railway job profile playlist create की है मैंने, उसमें आपको रेलवे जॉब से रिलेटेड सभी पोस्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। जिस भी पोस्ट के बारे में आप इंफॉर्मेशन चाहते हैं उस पोस्ट से जुड़ी हुई आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और जो भी लेटेस्ट अपडेट आएंगे उन सभी पर मैंने video अपलोड किया हुआ है। सो group d में आईटीआई जरूरी है या नहीं, ये दोनों ही कंडीशंस यहाँ पर हैं, क्योंकि कुछ पोस्ट रहती हैं group d की जहाँ पर आपको आईटीआई जरूरी होता है और कुछ हैं जहाँ पर आईटीआई जरूरी नहीं है। video अपलोड है, आप प्लीज़ video को देख लीजिए, आपको video में सारी इंफॉर्मेशन ऑफिशियल नोटिस के बेस पर दी गई है। सो आप ज-, जो जॉब प्रोफाइल है, रेलवे जॉब प्रोफाइल प्लेलिस्ट, उसको आप जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा, सभी railway vacancy के बारे में आपको इंफॉर्मेशन हो जाएगी। अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं अभी जो लेटेस्ट नोटिस आया है railway group d भर्ती को लेकर के, उसके बारे में हम बात करेंगे। सो चलिए यहाँ पर group d का जो नोटिस है, जो लेटर है, पहले हम वो देखते हैं और फिर हम इसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको देती हूँ। देखिए अभी आप यहाँ पर लेटर देख रहे हैं R B E number zero three slash two thousand twenty three और यहाँ पर आप देखेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, रेल मंत्रालय, रेलवे बोर्ड। और ये जो नोटिस है ये 4 जनवरी 2023 को यहाँ पर आया हुआ है ये लेटर। एंड ये जो लेटर है ये recruitment of sports person on zonal railway production unit against sports quota in pay level 1। यहाँ पर मैं आपको बता दूं रेलवे ने एक लंबे समय के बाद में group d में फिर से जो sports पर्सन हैं, खिलाड़ी हैं, उनकी भर्ती को लेकर के डिसीजन लिया है।
railway में काफ़ी लंबे समय के बाद, छः से सात साल के बाद यहाँ पर group d में sports पर्सन की भर्ती की जा रही है और इसके निर्देश आरआरबी ने सभी जोनल मुख्यालयों को भेज दिए हैं। आप यहाँ पर लेटर भी देख रहे हैं। मंडल स्तर पर कितने पद खाली हैं पूरा डेटा यहाँ पर मांगा गया है। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं कि railway में sports पर्सन के लिए सबसे ज़्यादा भर्ती निकलती है sports पर्सन के लिए, और ये जो sports पर्सन की भर्ती है ये ग्रुप सी, ग्रुप सी और group d, ये दो ग्रुप के अंतर्गत ये भर्ती की जाती है। ओके, अब ये जो लेटर है ये group d को, क्योंकि group d पर जो भर्ती है sports पर्सन की जो भर्ती है group d पर ये 2016-17 से बंद थी। ऐसे में बहुत से कैंडिडेट जो sports पर्सन हैं और जो खिलाड़ी हैं वो उनके लिए काफ़ी निराश थे, वो उनके लिए ये गुड न्यूज़ है क्योंकि अब रेलवे बोर्ड के जो अधिशासी निदेशक हैं प्रेमचंद ने सभी जोनल मुख्यालयों को group d की भर्ती की जानकारी दे दी है। पूरा डेटा यहाँ पर मांगा गया है कितनी भर्ती है। एक लंबे टाइम के बाद जो sports पर्सन है उनके लिए ग्रुप सी पर भी भर्ती होती है, group d पर भी होती है। ग्रुप सी के कंपैरिजन में group d में जो भर्ती sports पर्सन के लिए, के लिए है वो थोड़ा ईजी है, क्योंकि group d पर जो भर्ती रहती है उसमें आपका सिर्फ नेशनल लेवल पर खेलना ही काफ़ी है। जो भी sports आप खेल रहे हैं, जो भी sports वहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा, उसमें सिर्फ अगर आप नेशनल लेवल पर खेलते हैं, उस टीम में होते हैं, तो आप उसके लिए group d के लिए एलिजिबल होते हैं। ग्रुप सी के लिए थोड़ा कंडीशंस इसके कंपैरिजन में थोड़ी सी हार्ड रहती है। ओके, इसलिए group d के जो कैंडिडेट हैं जो आईटीआई नहीं किए हैं या sports पर साइड से हैं और sports कोटा से हैं और इस group d को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। छः से सात साल बाद यहाँ पर भर्ती के लिए लेटर आप यहाँ देख रहे हैं, लेटेस्ट लेटर है और लेटर आया है, यहाँ पर हम इसको देख भी लेते हैं। The matter has been reviewed and Ministry of Railway, Railway Board have decided to restart the recruitment in pay level 1. ये देखिए, The matter has been reviewed and Ministry of Railway, Railway Board has decided to restart the recruitment in level 1 grade pay 1800 as per 6th CPC against the sports quota whether allotted through railway and production units. ठीक है, with following revision in sports norms as यहाँ पर यहाँ डिटेल में दिया गया है किस तरह से रहेगा। तो represented the country in any of the category championship events, at least third position in Federation Cup championship senior category. ठीक है, सो यहाँ पर आपके sports से रिलेटेड यहाँ बता दिया गया है लेवल वन के लिए ग्रेड पे आपका क्या रहेगा, ये पूरा डिटेल इसमें दे दिया गया है। अगर आप बैडमिंटन, टेबल टेनिस या टेनिस से हैं तो उनके लिए यहाँ पर all India ranking pay level one में ग्रेड पे 1800 से आपकी इस तरह से रहेगी। यहाँ पर इन्होंने पूरा जो भी sports से रिलेटेड है पूरा डिटेल यहाँ पर दिया गया है। All other eligibility norms of recruitment in pay level one will be same as per existing eligibility norms of recruitment against sports quota grade pay 1800। These instructions issue with the approval of concurrence of the finance directorate of ministry of railway. Okay, so यहाँ पर ये लेटर आया है और अब इसमें भर्ती group d पर sports पर्सन की की जाएगी, जो कि काफ़ी लंबे टाइम के बाद हो रही है। तो जो भी sports पर्सन हैं जो इतने टाइम के बाद अब इनके लिए गुड न्यूज़ है group d bharti. और group d की भर्ती आने वाली है या नहीं, क्योंकि अभी तो भर्ती प्रोसेस चल रही है, पहली वाली भर्तियां हो रही हैं, इसके बाद जो भी फाइनल जो रहेगा, क्योंकि ये जो लेटर निकाला गया है sports पर्सन की, तो इसमें भर्ती आनी ही आनी है, क्योंकि जो डेटा मांगा गया है और छः साल बाद ये डिसीजन लिया है, तो 2023 में इसका notification group d का रिलीज होगा। और ऐसे में हो सकता है कि जो आईटीआई या जो sports पर्सन नहीं है, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहेगी, उनके लिए भी, जो भी डी group d पर भर्ती चाहते हैं उनके लिए भी यहाँ पर गुड न्यूज़ है, क्योंकि group d की वैकेंसी के आने के अब पूरे पूरे चांस हैं 2023 में। आशा करती हूँ आपको ये video पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो। video पसंद आया हो video को लाइक जरूर कीजिएगा और रेलवे जॉब वैकेंसीज या other departments government job vacancies के लिए channel को subscribe करके रखिएगा। Thank you.